हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Lo Samajh Lo यूट्यूब चैनल पर। मैं अतुल अग्रहरी आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करने वाले हैं। ये वीडियो 10 से 15 मिनट की हो सकती है या उससे कम ही होगी। टाइम निकाल के इस वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पे हम बनाने वाले हैं। मुद्दा ये है कि मैं काफ़ी दिनों से देख रहा हूँ यूट्यूब पर कि ऐसी भ्रामक न्यूज़ फैलाई जा रही हैं जो कि बिल्कुल फेक हैं, बिल्कुल गलत हैं। सिर्फ आप लोगों का टाइम बर्बाद करने के लिए, आप लोगों को गुमराह करने के लिए वो वीडियोज़ बनाई जा रही हैं। और मैंने देखा कि उस पर लाखों की संख्या में विद्यार्थी उसको देख रहे हैं और जिसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, जो बिल्कुल फेक है, जो खुद से पीडीएफ टाइप करके आपको न्यूज़ बताई जा रही है। अभी मैं आपको समझाऊंगा कि फेक न्यूज़ से कैसे बचना, आपको सही जानकारी आपको कहाँ से मिलेगी उसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, किस तरीके से आपको पहचानना है कि कोई न्यूज़ जो आपको दी जा रही है वो फेक है या नहीं। बीए, बीएससी, बीकॉम सेमेस्टर की जो परीक्षाएं होनी है इसके बारे में बहुत सारी फर्जी न्यूज़ फैलाई जा रही हैं। ठीक है, तो ये वीडियो कंप्लीट देख लेना, समय की बर्बादी करना आप लोग बंद कर दीजिए। मैं समझता हूँ कि आप लोगों को पढ़ने वाले छात्र हैं, इसलिए कोई भी आपको बहका के चला जाता है, आपको फर्जी न्यूज़ दे के चला जाता है। और मैंने देखा कि बहुत सारे लोगों ने उसको देखा है, तो मैंने कहा कि इस बार एक वीडियो बनानी चाहिए कि आपको सही इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलेगी और किस तरीके से आप एक अच्छी तैयारी करके कम समय में एक बेहतर अंक प्राप्त कर सकते हैं बीए एग्जामिनेशन में। आप चाहे बीएससी कर रहे हो चाहे बीकॉम कर रहे हो, तीनों की हम बात करेंगे। लेकिन पहले हम समझ लेते हैं अफवाहों के बारे में कि क्या फैलाई जा रही है। आपने भी वीडियो ऐसे देखी होगी बहुत सी। तो पहली बात जो फैलाई जा रही है वो है कि सेमेस्टर परीक्षाओं में हुआ बड़ा बदलाव। अब इस बात को हम देख रहे हैं। बीते कुछ दिनों में हमने देखा कि कुछ चैनल्स ऐसे हैं कि सेमेस्टर परीक्षाओं में हुआ बड़ा बदलाव, उनकी वीडियो सुबह अपलोड होती है, उनकी वीडियो शाम अपलोड होती है, सिर्फ एक ही टॉपिक को लेकर कि सेमेस्टर परीक्षाओं में हुआ बड़ा बदलाव। अब सेमेस्टर परीक्षाएं हो गई, यूनिवर्सिटीज हो गई कि कोई सब्जी मंडी हो गई, कहने का मतलब ये है कि सेमेस्टर परीक्षाएं दिन में दो बार बदलाव कर रही हैं। समझिए आप, यूनिवर्सिटी इतनी पागल नहीं है कि वो दिन में दो बार अपनी परीक्षाओं में बदलाव करेगी। ऐसा तो है नहीं है, इतने पागल तो है नहीं वो लोग कि हर टाइम में पेपर में चेंजेस कर रहे हैं। तो इस न्यूज़ से आप बचें कि सेमेस्टर परीक्षाओं में हुआ बड़ा बदलाव, वो भी पर डे हो रहा है, हर दिन हो रहा है, दिन में दो बार बदलाव हो रहा है। तो आप खुद ही समझ जाइए कि दो बार बदलाव कैसे हो सकता है। कोई यूनिवर्सिटी इतनी पागल नहीं है कि हर चार घंटे में वो नया एक्शन ले रही है, नया न्यूज़ दे रही है, नया अपडेट दे रही है, इतना टाइम भी उसके पास नहीं है।
तो I hope कि आप इस न्यूज़ से बचेंगे। दूसरी बात है, कोरोना की वजह से प्रमोशन होगा। तो रही प्रमोशन वाली बात, देखिए पिछली बार क्या हुआ कि कुछ महाविद्यालयों ने परीक्षा कराई, कुछ महाविद्यालयों ने प्रमोट किया, वो भी फर्स्ट सेमेस्टर वालों को। जो 2020 में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लाई गई, उसके अंतर्गत कुछ यूनिवर्सिटी ने क्या किया कि सेमेस्टर पद्धति को अपना लिया था और कुछ ने वार्षिक परीक्षा के रूप में बीए की जो कोर्स है, बीएससी का जो कोर्स है, बीकॉम का जो कोर्स है, इसको संपादित करते रहे हैं। तो प्रमोशन वाले में क्या हुआ था कि सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर या फिर फर्स्ट ईयर वालों को ही प्रमोट किया गया था। लेकिन कब किया गया था? जब कोरोना की महामारी बहुत ज़्यादा ज़ोर से फैल रही थी, बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन में प्रमोशन का उन्होंने एक्शन उठाया था। लेकिन अभी ऐसी कोई सूचना नहीं है, अभी ऐसी कोई सिचुएशन बन नहीं रही है। कोरोना बढ़ेगा, ऐसे हालात बनेंगे, लॉकडाउन की स्थिति आ जाएगी, पूर्ण रूप से लॉकडाउन हो जाएगा, तब ऐसी सिचुएशन बन सकती है। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं आपको बताता हूँ, मैंने बहुत सारी कल जो है मैंने इसी विषय पर मैंने देखा कि आप लोग बहुत ज़्यादा गुमराह हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा फालतू की फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है। तो मैंने इसी के लिए मैंने कम से कम 25 यूनिवर्सिटीज़ के नाम लिखे हैं, जिनमें से मैं आपको कुछ दिखाता हूँ, कुछ बताता हूँ कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटी। जैसे कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी है, छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी है, Veer Bahadur Singh Purvanchal university, CCSU university, Awadh university, Lucknow university, Allahabad university, Bhimrao Ambedkar university, DDU, Deendayal Upadhyay university, doctor Bhimrao Ambedkar university, Siddharth university, Gorakhnath university, Mahatma Gandhi Jyotiba Phule university. ऐसी कम से कम 25 यूनिवर्सिटीज़ मैंने नोट किया यूजीसी की वेबसाइट से। और रात के तीन बजे तक मैंने इसी बात पर रिसर्च किया कि कोई यूनिवर्सिटी ऐसी मिल जाए जहां पर बच्चों को प्रमोट किया जा रहा हो, जिससे मैं ये जो न्यूज़ फैलाई जा रही है इसकी ये फेक है, ये गलत है, इस बात की पुष्टि कर सकूं। लेकिन मैंने इतनी यूनिवर्सिटीज़ का नाम लिया, बहुत सारी, लगभग मैंने 20 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट पे मैं विजिट किया, वहाँ पर चेक किया तो ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है जिसमें सेमेस्टर परीक्षाओं की जो सेमेस्टर परीक्षाएं कराई जा रही हैं इसमें बदलाव हुआ हो या फिर इसमें प्रमोशन की बात की जा रही हो। तो अभी ऐसी कोई सूचना नहीं है। बात करते हैं तीसरे की। तीसरा में जो हमारे पास है वो है एग्ज़ाम डेट को लेकर। एग्ज़ाम डेट या फिर एग्ज़ाम डेट की जो सीट है वो उसको लेकर, तो इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए यूजीसी के अंतर्गत जो है कम से कम हज़ारों यूनिवर्सिटीज़ रजिस्टर्ड हैं पूरे इंडिया में बोल लो।
ठीक है, पूरे इंडिया में जो है हज़ारों यूनिवर्सिटीज़ हैं। अब यूजीसी सभी यूनिवर्सिटी का सिलेबस डिसाइड करता है ये। अब 2020 में एनईपी क्या हुआ कि 2020 में एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लाई गई, जिसके अंतर्गत यूजीसी ने कहा कि सभी यूनिवर्सिटीज़ का जो 70 परसेंट सिलेबस होगा, कितने परसेंट? 70 परसेंट जो सिलेबस होगा वो समान होगा। ठीक है, तो सिलेबस जो है वो यूजीसी डिसाइड करता है और इसने कहा कि 70 परसेंट जो सिलेबस होगा सभी यूनिवर्सिटीज़ का सेम होगा। लेकिन एग्जाम डेट और पेपर पैटर्न को लेकर यूजीसी ने अपनी कोई गाइडलाइंस नहीं बनाई। कहने का मतलब ये है कि सब यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो अपने हिसाब से पेपर पैटर्न डिसाइड करेंगे, सिलेबस सबका सेम रहेगा, सिलेबस में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। पेपर पैटर्न को लेकर सभी यूनिवर्सिटीज़ स्वतंत्र हैं। ठीक है, अपने हिसाब से पेपर पैटर्न बनाएंगे और अपने हिसाब से एग्जाम की डेट देंगे वो लोग। ठीक है, अब इससे मतलब क्या है? इससे ये मतलब है कि सभी यूनिवर्सिटीज़ का जो एग्ज़ाम डेट है वो सेम नहीं हो सकता। जिस यूनिवर्सिटीज़ को अपनी सुविधा के अनुसार जब एग्ज़ाम लेना होगा उसी हिसाब से वो डेट शीट जारी करेगी, पहली बात। दूसरी बात यह है कि एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा होगा, तो अभी मैंने बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ को एनालाइज किया है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो हैं अपना पेपर जो है लिखित रूप में करवा रही हैं, मतलब कि डिस्क्रिप्टिव करवा रही हैं, और कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो अपना पेपर जो है ऑब्जेक्टिव करवा रही हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है कि आपको पेपर ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव होगा, और आपकी डेट शीट जो है वो यूनिवर्सिटी जारी करेगी। अब आपको डेट शीट कैसे मिलेगी, आपको एग्जाम का डेट कैसे पता चलेगा, तो इसके लिए आपको अपनी यूनिवर्सिटीज़ के वेबसाइट पर जाना होगा, या फिर आप यूट्यूब पर भी कोई ऐसी वीडियो देख रहे हैं जिस पर आपके यूनिवर्सिटी का डेट शीट बताई जा रही है, तो सबसे पहले आपको ये चेक कर लेना है कि वो जो डेट शीट आपको दिखाई जा रही है उस डेट शीट पर आपकी यूनिवर्सिटी का नाम, आपकी यूनिवर्सिटी का लोगो बना हुआ है कि नहीं। ठीक है, तभी आप कंफर्म हो पाएंगे कि ये हमारी ही यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम डेट है या फिर एग्ज़ाम डेट शीट है। तो सभी यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम डेट जो है और डेट शीट जो है वो अलग अलग होता है, तो इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पेपर पैटर्न को भी बता दिया कि सभी यूनिवर्सिटीज़ अपने अपने हिसाब से पेपर पैटर्न डिसाइड करेंगी, कोई ऑब्जेक्टिव करवा रहा है, कोई लिखित रूप में ले रहा है। ठीक है, तो ये स्वतंत्र है यूनिवर्सिटी, इसमें यूजीसी का कोई हस्तक्षेप नहीं है। इसने सिर्फ इतना कहा कि सभी यूनिवर्सिटी का जो 70 परसेंट सिलेबस है या फिर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो लाई गई उसके अंतर्गत सभी यूनिवर्सिटी का जो 70 परसेंट सिलेबस है वो समान रूप से रहेगा। तीसरी बात जो बहुत सारी वीडियो हमने देखी कि एग्ज़ाम कैंसिल हो रहा है, तो ये अभी तक मैंने जितना एनालाइज किया ये पूरा फेक है, एग्ज़ाम कोई कैंसिल नहीं हो रहा है। बाई चांस अगर कोरोना बढ़ता है तो एग्ज़ाम कैंसिल हो सकते हैं, लेकिन अभी तक ऐसी कोई सूचना नहीं है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो रहा है। तो आप लोग ऐसी अफवाहों में न पड़ें, अपना समय बर्बाद ना करें, क्योंकि आप लोग को पता होगा कि समय पर महारत हासिल किए बिना जीवन में कोई सफल नहीं हुआ है। तो इसलिए समय बहुत इंपॉर्टेंट है, समय को आप लोग बचाइए, फर्जी कामों में मत लगाएं, फर्जी वीडियोस देखने में मत लगाएं, ठीक है। जो सही इन्फॉर्मेशन है वो आपकी वेबसाइट पे मिल जाएगा, या फिर आप यूट्यूब पर भी देख रहे हैं तो सबसे पहले अपनी यूनिवर्सिटी का नाम और लोगो चेक करेंगे, उसके बाद ही कोई नोटिस देखेंगे। ऐसे कोई भी आपको पीडीएफ बना के आपको प्रोवाइड करवाएगा तो वो सही नहीं है, ठीक है। आप लोग इतने समझदार हैं, इतने जानकार हैं, तो सही चीज़ टेक्नोलॉजी के सही इस्तेमाल कैसे करना है उसका उपयोग भी आपको सीखना चाहिए। नेक्स्ट हमारा जो है सही जानकारी कहाँ से मिलेगी, तो हमने बता दिया कि सही जानकारी आपको आपकी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से मिल जाएगी। वहाँ से आप अपने एग्ज़ाम डेट की जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर पाएंगे, आपके एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो डाउनलोड कर पाएंगे। यदि आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो अपनी अपनी यूनिवर्सिटी का जो नाम है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपको वीडियो के माध्यम से उसको उपलब्ध करवा देंगे, ठीक है। अपनी यूनिवर्सिटी का नाम आपको कमेंट करना है और हम उस वेबसाइट पे जाएंगे, वेबसाइट से उस आपकी डेट शीट की जो पीडीएफ है उसको डाउनलोड करेंगे और वो पीडीएफ आपको वीडियो के माध्यम से उपलब्ध करवा देंगे, या फिर आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको वो पीडीएफ शेयर कर दी जाएगी, ठीक है। और सातवीं बात जो हमारा है, जो सातवां पॉइंट है वो है फेक न्यूज़ से कैसे बचें या फिर कैसे पहचानें। तो फेक न्यूज़ पहचानने का बिल्कुल सिंपल सा तरीका यही है कि आपको यदि कोई नोटिस दी जा रही है तो सबसे पहली बात यह है कि आप अपनी यूनिवर्सिटी का लोगो उस नोटिस पे देखेंगे और अपनी यूनिवर्सिटी का नाम देखेंगे, ठीक है। तो ऐसे आप पहचान पाएंगे कि जो सूचना आपको दी जा रही है वो यूनिवर्सिटी आपकी यूनिवर्सिटी से जुड़ी हुई है या फिर आपके लिए फ़ायदेमंद है या नहीं है, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं, आप लोग ध्यान में रखेंगे और अपना टाइम सही से यूज करेंगे, सही दिशा में यूज करेंगे और अच्छे से पढ़ाई करते रहेंगे, ठीक है। I hope कि आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। I hope कि आप ये सारी बातें समझ गए होंगे। और एक बात ध्यान में रखना कि सभी यूनिवर्सिटी का जो सिलेबस है वो बिल्कुल सेम है, समान है, सिलेबस सबका वही है, सत्तर परसेंट सिलेबस। बाकी तीस परसेंट सिलेबस के लिए प्रत्येक यूनिवर्सिटी जो है वो स्वतंत्र है, ठीक है, अपने हिसाब से डिसाइड कर सकती है। लेकिन सत्तर परसेंट सिलेबस जो है सभी यूनिवर्सिटी, यदि आप बी ए फर्स्ट सेमेस्टर में हैं तो जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं सबका सिलेबस सेम है। बात यह है कि यूनिवर्सिटी स्वतंत्र है इस बात के लिए कि वो पेपर का पैटर्न कैसे बनाती है और एग्ज़ाम डेट शीट या फिर एग्ज़ाम कब करवाती है, इसके लिए वो स्वतंत्र है बस।
ठीक है, तो I hope आप ये सारी बातें समझ गए होंगे। और आप लोगों के लिए हम मॉडल पेपर तैयार करवा रहे हैं। सिर्फ आपको हम चार मॉडल पेपर देंगे और उन्हीं चार मॉडल पेपर में से आपका पूरा का पूरा पेपर लगभग 80 से 90% पेपर आपका जो है उसी में से छपने वाला है। तो मॉडल पेपर देखना आप लोग ना भूलें, ठीक है। अब पर डे मॉडल पेपर, दो मॉडल पेपर आपको पर डे दिए जाएंगे। पहला मॉडल पेपर आपका जो है वो है पॉलिटिकल साइंस का बीए फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए, जो कि पाँच बजे अपलोड हो जाएगा। दूसरा मॉडल पेपर आपका है ज्योग्राफी का, ये भी बीए फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए है, जो कि छः बजे अपलोड होगा शाम को। तो ये मॉडल पेपर आप लोग ज़रूर कर लें यदि अभी तक आपने कुछ पढ़ा है या नहीं पढ़ा, ठीक है। लेकिन ये मॉडल पेपर आप लोग ज़रूर अटेंड करें। इन्हीं मॉडल पेपर में से आपका लगभग 90% क्वेश्चन फंसने वाला है, क्योंकि प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं सब उठा के हमने इस मॉडल पेपर में डाल दिए हैं और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन सभी टॉपिक को इसमें हमने कवर किया है। I hope कि आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक करिए। मॉडल पेपर का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।